सिधार्टी आदब जी इतना पुरा पुरा आगा कि आप किस दल में थे हमने तो आपको आज कुछ कहां नहीं यह पार्टी के हालत हो चुकी आज चोड़ने से पहले तो आरी गंदगी का पिटारा इंके पास रखा है जैसे छोड़के जाते हैं डूलने लगते हैं कि मेरी बात मत करना है मैं जहां आप नता है आप एक लिस्ट जारी कर दो आपकी पार्टी में कौन-कौन ब्रस्टा चारी कर दो आपनी सत्ना के लालज के लिए और ऐसे लोगों को क्या कहेंगे जो नारी और नारायन दोनों का ही अपमान करते हुए नजर आए ऐसे लोगों क्लिक क्या कहेंगे सर वो भी आपकी की पार्टी में पाय जाते हैं जो गिने चुने बच गए आप शायद वही बच गए हैं अभी आपकी इस वक्तव्वे का मैं जवाब देता हूँ उसके लिए एक वक्तव्वे उनका ऐसा भी था जिसमें उनकी उसके अपना पर देश के नहीं प्रदान मंतरी की भी है और वह रही जाते हैं देखे लिए लोगों गए और एक पूर उक्के मंतरी ने बड़े बड़े पदों पर रहें जाने एक बच्छी के साथ सिस्क्र को एड़ारा कर रहा है मतलब आपके वक्तव्य से मैं ये समझ रही हूँ कि ये सोची समझी साधिश है ये रनेनीती है कि ये ये एंटी नारी और एंटी नारायन बिल्कुल जीस प्रकार से आप देख रही है कॉंगरेस का चेहरा जो इस पर स्वरूप से जनता भी देख रही है वो नजर आ रहा है कि महिला विरोधी चेहरा और सनातन विरोधी चेहरा लगाते है रहा है नहीं दखिए महिला है सोनिया जी महिला है वेमामलली Jimai है आपकाल की बार जुबान तरह और सन्भी शाराव कोई जिबान से पोस्ति रहना है अक 자जेजी कि कोशिश करने हैं फिर आप जब कंपेर करते हैं तो आप जस्टिफाइब करने की कोशिश करते हैं जदी किसी महिला वो भी एक राश्ट्रिय पार्टी के परवक्ता के बारे में इतनी ओची बात रखे तो उसमें अपमान नहीं होता आपको शर्व नहीं आती कली क्या बोला है कल जो है सुर्जेवाला जी का बयान पर जिसको रिपीट नहीं किया जा सकता है चैनल पर चला नहीं रहे लोग जाए उसके बयान को आप जो है वहाँ पर सरचड़ देने आपकी महिमा तो संसर्ट करना आप जोनों को तब माफी मां यहां तो आप जास्टिफाइज करने की कोशिश कर रहे हैं आप जास्टिफाइज करने की कोशिश कर रहे हैं पंकर जी करते हैं तो आप उसको ढ़ाल बनाते हैं आप जस्टिफाइ करने की कोशिश करते हैं एक सेकंड पंकर जी एक सेकंड मैं आपको रोक रहे हूं एक बर जरा पंकर जी का पॉइंट आज आजए देखिए जो भी गलत है उसको गलत कहना चाहिए लेकिन आजकल राजनितिक दलों में ये बात पूरी तरह से स्पस्ट है कि उन्हों ने ऐसा कहा था तो हमने भी कहा था कोई बात 20 साल 50 साल पुरानी निकाल के ले आएंगे कि उस समय उन्होंने ऐसा कहा था इसलिए अब हम ऐस तो अगर माफी मांगने का सिलसिला हम आज शुरू करेंगे तो 2029 के चुनाओ तक हम माफी ही मांग सकते हैं इतनी चीजें हुई है इतने बयान रो जाते हैं इस तरह की बाते होती है कि हम 2029 तक माफी मांगते रहेंगे अगले चुनाओ तक भी ये माफी नामा खतम नहीं हो वो आपके मन के उद्गार बताती है मैं हिमानी जी बड़ी आज गंभीरता से कहना चाहता हूँ हमने डिबेट काफी विश्यों पर करी पर अगर माफी मांगनी है कॉंग्रस पार्टी है इन सभी दोनों को तो मांगनी चाहिए जो भारत की प्रगती के साथ आपने किया था इतने लंबे समय से जो आपने भारत की प्रगती को अधर में डालके रखा था इतने लंबे समय से आपने इस देश की अकांग्षाओं को अधर में डालके रखा था आप बेरोजगारों को बेरोजगार 12 को अधसल में कैसे बढ़ा दिया जवाब देख एक एक करकर एक करकर एक एक करकर एक पर आपको आपको रोक रही हो अपको नहीं लगता है कि कॉंग्रेस की इस गलती के वज़े से या इस ब्लंडर की वज़े से पूरे गढ़दन को इसका खाम्याजा भुगतना पड़ रहा नहीं लगता है सपी आपको आपको नहीं लगता है आपको ऐसा क्यों लग रहा है? ये मुझे नहीं लग रहा है, ये संजे निरूपम कह रहे हैं, ये गौरफ वल्लब कह रहे हैं, ये रोहन गुप्ता कह रहे हैं मैं ही कह रहा हूँ कि कॉंग्रेस ने मुझे कुछ बोला, उसके नेता के जुबान से कुछ बात निकली, उसको तो इन्हें भुगतना पड़ता है, ये कर देते हैं, ये कांड करते हैं भाजपाई, बनारस के अंदर इनके आईटी सेल के लड़के पकड़े गए जो बनारस इ अपने करमो पे इसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा है, आप लोगो को आ ही एक दूसरे की बात समझ, नहीं आ ही है, मुझे तो नहीं आ ही है, मुझे आ ही इनके बात समझ, जब आप देना पड़ेगा ना एक तो चुछ भी आ पर लिए पे